हमारा एक सपना है और मुझे पूरा विश्वास है कि वह सपना पूरा होगा मैं लखनव को हो उत्तर देशी नहीं बल्कि देश का एक बहुत ही खुप्सूरत सहर बनाना चाहता हूँ अब परमात्मा कितना पूरा करेगा यह मैं नहीं कह सकता हूँ लेकिन मैं उसी दिशा में अपने कदम को में आगे बढ़ा है पहली बात जो हमारी समझ में आई है जो उत्तर प्रदेश में ट्रैसिक का बोज सर्कों के ऊपर बढ़ता जा रहा है आवश्यक्ता है कि इससे मिज़ाद दिलाई है आगामी 25-30 वरसों को देखते हुए पेरे हम बिचार करें आज के संदर्वों में तो उस समय कितना ट्रैसिक का बोज होगा कि साइल कोई पैदल चलना भी लखनओ की शर्कों पर बहुत मुश्किल हो जाए इसी ने पहला काम मैंने यही किया कि लखनओ के चारों तरफ लखनओ के चारों तरफ एक सो चार किलो मिटर की जाने के लिए चार लेना एक सो चार किलो मिटर इस रिंग रोड ते जहां पर ट्रैसिक जांग कम होगा वही पर कुछ और फ्लाई ओबर बनाये चाहिए ताकि आगे 15-20 वरसों के बाद भी यदि ट्रैसिक का लोट और बढ़ जाता है तो कुछ लोग नीचे से जाए और पांच प्लाई ओबर और शिक्रत हो गया, शिला न्यास हो गया, और कुछ का काम भी प्रारंग हो चुपा है